जै स्री कृष्णा आई ये सुनते हैं पित्र पच्छमास के तीसरे दिन गरुड पुरार का तीसराय अध्यार गरुड जी ने कहा ही किसव यम मार की यात्रा पूरी करके यम के भवन में जाकर पापी किस प्रकार की यात्ना को भोगता है वह मुझे बतलाईए श्री भगवान बोले हे बिंता के पुत्र गरूर मैं नरक यात्ना को आदिसे अंतक कहूंगा शुनो मेरे द्वारा नरक का वडन किये जाने पर उसे सुन्ने मात्र से ही तुम का पुठोगे हे कस्यपननन बहु भीतिपूर के आगे चवालिस योजन में फैला हुआ धर्म राज का विसाल पूर है हाहाकार से परिपूर उस पूर को देखकर पापी क्रंदन करने लगता है उसके क्रंदन को शुनकर यमपूर में बिच्रड करने वाले यम के गड़ प्रतिहार के पास जाकर उस पापी के विसे में बताते हैं धर्म राज के द्वार पर सर्वदा धर्म धोजनामक प्रतिहार द्वारपाल इस्थित रहता है वह द्वारपाल जाकर चित्रगुप्ट से उस प्रारी के शुब और अशुब कर्म को बताता है उसके बार चित्रगुप्त भी उसके विशय में धर्मराज से निवेदन करते हैं हेताचरिय जो नास्तिक और महापापी प्राडी है उन सभी के विशय में धर्मराज या थार्थ रूप से भली भाती जानते हैं तो भी वे चित्रगुप्त से उन प्रारियों के पाप के विशय में पूछते हैं, और सरवग्य चित्रगुप्त भी स्रवडों से पूछते हैं, स्रवड ब्रह्मा के पुत्र हैं, वे श्वर्ग, प्रीच्वी तथा पाताल में बिच्रड करने वाले, तथा दूर से ही सुन इवं जान लेने वाले हैं, उनके नेत्र, शुदूर के दिश्यों को भी देख लेने वाले हैं, स्रवडी नाम की उनकी प्रिथक प्रिथक पत्निया भी उसी प्रकार के श्वरूप वाली हैं, अथा श्रवरों के समान ही हैं, वे इस्त्रियों की सभी प्रकार की चेश्टा मनुष्य चिपकर अथ्वा प्रत्यच्य रूप से जो कुछ करता और कहता है वह सब मनुष्य के मानसिक, वाचिक और काईक, सभी प्रकार के शुब और अशुब कर्मों को ठीक ठीक जानते हैं मनुष्य और देवताओं के अधिकारी वे स्रवर और स्रवरियां शत्यवादी हैं उनके पास ऐसी सकती है जिसके बल पर वे मनुष्य कृत कर्मों को बतलाते हैं ब्रत, दान और स्रत्यवचन से जो मनुष्य उन्हें प्रशन करता है उसके प्रती विश्योम्य तथा शुर्ग और मोचप्रदान करने वाले हो जाते हैं विश्यत्यवादी श्रवर पापियों के पाप कर्मों को जान कर धर्म राज के सम्मोग यथावत कह देने के कारण पापियों के लिए दुखदाई हो जाते हैं सुर्य, चन्द्रमा, वायू, अगनी, आकाश, भूमी, जल, हिदय, यम, दिन, राट दोनों संध्याएं और धर्म इस सभी मनुष्य के वितांट को जानते हैं धर्म राज, चित्रगुप, स्रवड और सुर्य आधी मनुष्य के शरीर में इस्थित सभी पाप और पुन्यों को पूरतिया देखते हैं इस प्रकार पापियों के पाप के विशय में सुनिश्चित जानकारी प्राप्त करके यम उन्हें बुलाकर अपना अतियंद भयंकर रूप दिखाते हैं वे पापी यम के ऐसे भयंकर रूप को देखते हैं जो हाथ में डंडल ये हुए बहुत बड़ी काया वाले भैसे के उपर संस्थित प्रलैकालिन मेग के समान आवाज वाले काजल के परवत के समान विजली के प्रभाव वाले आयुधों के कारर भयंकर बत्तिस भुजाओं वाले तीन योजन के लंबे चौडे विस्तार वाले बावली के समान गोलनेत्र वाले बरी बरी डाढ़ों के कारर भयंकर मुख वाले लाल लाल आखों वाले और लंबी नाक वाले मृत्तु और ज्वर आदी से सैयुक्त होने के कारण चित्रगुप्त भी भयावख है यम के समान भयानक सभी दूद उनके समीब पापियों को डराने के लिए गरजते रहते हैं उनक चित्रगुप्त को देखकर भयभी थोकर पापी हहाकार करने लगता है दार्न करने वाला वह पापात्मा कापता है और बार-बार बिलाब करता है तक चित्रगुप्त यम की आग्या से क्रंदन करते हुए और अपने पाप कर्मों के विशय में सोचते हुए उन सभी प्राडियों से कहते हैं अरे पापियों दुराचारियों अहंकार से दोसितों तुम अभी बेकियों ने क्यों पाप कमाया है कम से कम क्रोज से तथा पापियों की संगती से जो पाप तुमने किया है वह दुख देने वाला है फिर हे मुर्ख जनों तुमने वह पाप कर्म क्यों किया पुर्वजन में तुम लोगों ने जिस प्रकार अतियंत हर्ष पुर्वक पाप कर्मों को किया है उसी प्रकार यातना भी भोगनी चाहिए इस समय यातना भोगने से क्यों परम दुख को भोग रहे हो तुम लोगों ने जो बहुत से पाप किये हैं वे पाप ही तुम्हारे दुख के कारण हैं इसमें हम लोग का कोई दोश नहीं मुर्खो या पंडिल दरिद्र हो या धन्वान और सबल हो या निर्बल यम्राज सभी के समान बेवहार करने वाले कहे गए हैं चित्रगुप्त के इस प्रकार के वचनों को शुन कर वे पापी अपने कर्मों के विशह में सोचते हुए निशेष्ट होकर चुपचा बैठ जाते हैं धर्म राज भी चोर की भाती निश्चल बैठे हुए उन पापियों को देख कर उनके पापों का मार्जन करने के लिए या थोचित दंड देने की आग्या करते हैं इसके बाद वे निर्दई दूद उन्हें पीटते हुए कहते हैं हे पापी महान खोर और अतियंद भयानक नरकों में चलो यम के आग्याकारी प्रचंड और चंड आधिनाम वाले दूद एक पास से उन्हें बाद कर नरक्कियों ले जाते हैं वहां जलती हुई अगनी के समान प्रभावाला एक विसाल ब्रिच है जो पाच योजन में फैला हुआ है तथा एक योजन उचा है उस ब्रिच में नीचे मुक करके उसके साकलों से बाद कर वे दूद पीटते हैं वहां चलते हुए वे रोते पर वहां उनका कोई रच्छक नहीं होता उसी साल मली ब्रिच में भूग और प्यास से पिड़ी तथा यमदूतों द्वारा पीटे जाते हुए अनिक पापी लटकते रहते हैं आश्रे भिहिन पापी अंजली बाद कर हे यमदूतों मेरे अपराज को छमा कर दो ऐसा उन दूतों से निवेदन करते हैं बार बार लोहे की लाठियों मुद्दरों भालों और बिच्छियों गदाओं और मूसलों से उन दूतों के द्वारा वे अत्याधिक मारे जाते हैं मरने से जब वे चेश्टा रहे और मुर्चित हो जाते हैं तब उन निच्छेच पापियों को देख कर यमके दूत कहते हैं अरे दुराचारियों पापियों तुम लोगोंने दुराचरण क्यों किया शुलब होनी वाले भी जल और अन का दान कभी नहीं किया तुम लोगोंने आधा ग्रास भी कभी किसी को नहीं दिया और नहीं कुत्ते तथा कवे के लिए ही बली दी अतिथी को नमस्कार नहीं किया और पित्रों का तरपड नहीं किया यम्राज तथा चित्रगुप्त का उत्तम ध्यान भी नहीं किया और उनके मंत्रों का जब नहीं किया जिससे तुम्हें यह यात्ना नहीं होती है कभी कोई तेथियात्रा नहीं की देवताओं की पूजा भी नहीं की ग्रिहस्ताश्रम में रहते हुए भी तुमने हंदकार नह इसलिए अब स्वैम किये गए पाप का फल भोगो चुकि तुम धर महीन हो इसलिए तुम्हें बहुत अधिक पीटा जा रहा है भगवान हरी ही इश्वर हैं वे ही अपराधियों को छमा करते हैं शमर्थ हैं हम तो उन्हीं की आज्या से अपराधियों को डंड देने वाले हैं ऐसा कहकर वे दूत निर्दैता पुर्वग उन्हें पीटते हैं और उनसे पीटे जाने का क्या कारण वे जलते हुए अंगार के समान नीचे गिर जाते हैं गिरने से उस सालमली ब्रिच के पत्तों से उनका सरीर कट जाता है नीची गिरे हुए उन प्राणियों को कुट्ते खाते हैं और वे रोते हैं रोते हुए उन पापियों के मुक से यमदूत धूल भर देते हैं तथा कुछ पापियों को विविद पासों से बाद कर मुद्दरों से पीटते हैं कुछ पापी आरी से काष्ट की भाती दो टुकड़ई किये जाते हैं और कुछ भूमी पर गिर कर कुलहारी से खंड खंड किये जाते हैं कुछ को गढ़े में आधा गार कर सिर में बारों से भीदन किया जाता है कुछ दूसरे पेरने वाले अंत्र में डाल कर इच्छो डन गन्य की भाती पेरे जाते हैं कुछ को चारोर से जलते हुए अंगारों से युक उल्मुक जलती हुई लकडी से धके धककर के लोह पिंद की भाती धदकाया जाता है कुछ को घी के खवलते हुए कराही में कुछ को तेल के कराहे में तेल जाते हुए बड़े की भाती इधर उधर चलाया जाता है किन्ही को मतवाले गजिंद्रों के शम्मोक राश्ते में फेक दिया जाता है किन्ही को हाथ और पैर बाद कर अधोमुक लटकाया जाता है किन्ही को कुवे में फेका जाता है किन्ही को परवतों से गिराया जाता है कुछ कीडों से युक्त कुंडों में डूबोय दिये जाते हैं, जहां वे कीडों के द्वारा ब्यत्थित हो जाते हैं, कुछ पापी बद्र के समान चोचवाले, बड़े-बड़े कवं, गिद्धों और मांस भोजी पच्छियों द्वारा, सेरों देश में नेत्र में और मु कुछ दूसरे पापियों से रिड को वापस करने की प्रार्थना करते हैं, और कहते हैं, मेरा धन दो, मेरा धन दो, यम लोक मैंने तुम्हें देख लिया है, मेरा धन तुम्ही ने ले लिया है, नरक में इस प्रकार विबाद करते हुए, पापियों के अंगों से, सर्शियो द्वारा मास नोच कर यम दूत उन्हें देते हैं इस प्रकार उन पापियों को शम्य प्रतारित करके यम की आज्ञा से यम दूत खीच कर तामिस्त्र आदी घोर्द नरकों में फेक देते हैं उस बिच के समीब मैं ही बहुत दुखों से परीपू नरक है जिनमें प्राप्थ होने वाले महान दुखों का वरण बारी से नहीं किया जा सकता आकाश चरिन गरूर नरकों की संख्या 84 लाक हैं उनमें से अतियंत भयंकर और प्रमुख नरकों की संख्या 21 है तामि सास्त्र लोह शंकू, महारवरव, शालमली, रवरव कुंडलमल, काल सुत्रक, पूति मिरितिका, शंखाद, लोहितोद, शविष, सप्रतापन, महानिरय, काकोल, सजीव, महापत, अवीची, अंध तामिस्त्र, कुम्भी पाक, संप्रतापन, तथा तपन यह 21 नरक है, अनेक प्रकार के पापों का फल, इन में प्राप्थ होता है, और यह यम के दूतों से अधिश्ठित है, इस नरकों में गिरे हुए, मुर्ख पापी, अधर्मी, जीव, कल परियन, उन-उन नरक यातनाओं को भोगते हैं, तामी सास्त्र और अंध तामी सास्त्र तथा रवरोवादी नरकों को जो यातनाओं हैं, उन्हें इस्त्री और पुरुष पारस्परिक जंक से निर्मित कर भोगते हैं, इस प्रकार कुटुम का भरड़ पोसर करने वाला, अथवा कीवल अपना पेट भरने वाला भी, यहा अनंतर इस प्रकार का फल भोगता है, प्राडियों के साथ द्रोह करके भरड़ पोसर किये गए, अपने इस थोल सरीर को यहीं छोड़ कर पाप कर्म रूपी पाथे के साथ पापी अकेला ही अंधकार नरक में जाता है, जिसका द्रव्य चोरी चला गया है, ऐसे ब्यक्ती की भाती पापी पुरुष देव से प्राप अधन पुर्वक कुटुम पोसर के पल को नरक में आतुर होकर भोगता है, केवल अधर्म से कुटुम के भरड़ पोसर के लिए प्रियतनसील ब्यक्ती अंधकार की पराकाष्टा अत्तामिस्त्र नामक नरक में जाता है, मनसे लोग के नीचे नरकों के जिदनी आतनाए है, क्रम सह उनका भोग भोगते हुए, वह पापी शुद्ध होकर पुनही स्मृत्ति लोग में जन्म पाता है,